Crash course ecology part two. तो कल से हमने ecology स्टार्ट किया है और अभी ecology के हम पहले चैप्टर में ही हैं, organisms and populations. आप समझ रहे हैं काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, काफी क्वेश्चंस आते हैं इस चैप्टर से। तो इस चैप्टर से रिलेटेड एक एक चीजों को जरा डिटेल में समझना जरूरी है, क्योंकि ecology में अगर आप देखें बाकी के जो चैप्टर्स हैं उनमें भी कॉन्सेप्ट हैं, लेकिन इसके कॉन्सेप्ट काफी यूनिक हैं और काफी ऐसे कॉन्सेप्ट हैं जो कंफ्यूजिंग होते हैं। तो चलिए इस क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज हम डे 44 पर पहुंच चुके हैं। तो Crash Course को आगे बढ़ाते हैं, पार्ट 2 ऑन ecology कंटिन्यू करते हैं बच्चों। Ecology पार्ट 2 आज हम थोड़ा सा ग्लोबल अफेयर्स के बारे में पढ़ने वाले हैं, यानी कि अलग-अलग पार्ट में धरती पर किस तरह के अलग-अलग जोनेशंस हो सकते हैं, वो चाहे लाइट को लेकर के हो, चाहे टेम्परेचर को लेकर के हो, कुछ लेवल पर देखेंगे, कुछ ऊंचाई तक जाकर के देखेंगे। Now for all those student जिन्होंने आज पहली बार मेरा session ज्वाइन किया है बच्चों, my name is Pradeep Singh, my educational qualifications, years of experience, number of students taught, everything is in front of you. और मैं हमेशा कहता हूं ये सारी की सारी चीजें सेकेंडरी हैं, आप हैं प्राइमरी। मेरे सेशंस को जरूर शेयर करा करिए हैश NEET लाइव डेली के थ्रू अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर, ताकि इस रेवोल्यूशन के बारे में हर एक बच्चे को पता चल सके। आप हमारे साथ टेलीग्राम ऐप पर भी जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम ऐप कुछ इस तरह दिखता है। तो सबसे पहले आप टेलीग्राम ऐप को कर लीजिए install, go to browser and type करिए tiny U R L dot com forward slash Unacademy chat. जैसे ही आप इसको टाइप करेंगे you will be directed towards this group. आप इस ग्रुप के साथ जुड़ जाएंगे और आपको सारे के सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे आपकी क्लासेस से रिलेटेड। एक और बेहतरीन feature tiny U R L dot com forward slash NEET mobile. जैसे ही आप इसको टाइप करेंगे ब्राउजर में ये विंडो आ जाएगी। यहाँ पर आप अपने सारे के सारे subject chapter wise, lecture wise देख सकेंगे, पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। बच्चों बात करते हैं Unacademy सब्सक्रिप्शन की, जो कि कंट्री का बेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर आपको मिलती हैं live classes, you can interact with us, live poll leader board, test series analysis, live doubt clearing session भी मिलते हैं आपको। कोर्सेज इस तरह के चल रहे हैं और भी कोर्सेज आ चुके हैं, आने वाले हैं। Unacademy लर्निंग ऐप को सबसे पहले करिए इंस्टॉल, प्ले स्टोर पर जाकर के एक बार इंस्टॉल कर लिया आपने, देन प्लस का ऑप्शन आएगा, NEET यूजी, गेट सब्सक्रिप्शन पर क्लिक कर दीजिए और ये विंडो आ जाएगी। यहाँ आप अपनी जरूरत के हिसाब से सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और यूज करिए code Pradeep live. All right बच्चों, तो शुरू करते हैं। अब शुरू करने से पहले एक बार मैं क्विकली देख लेता हूं कौन-कौन से बच्चे हमारे जुड़ चुके हैं आज इस वक्त session में। तो वी हैव श्रेया, वीना, विक्रमादित्य, अंकित, तनुज, अभिषेक। बच्चों NEET के एग्जाम की डेट आ चुकी है फाइनल, आप लोगों को पता है। Alina welcome, Sharad welcome, Shreshtha welcome, Danish welcome बेटा। ऑल राइट, तो वसीम स्वागत है बच्चे, श्वेता, तो काफी बच्चों को मैं देख रहा हूं इस वक्त, सबका नाम लेना संभव नहीं है बच्चों, तो सबका स्वागत है और शुरू करते हैं। neet एग्जामिनेशन जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं, जिसके लिए ये 45 डेज Crash Course हमने रखा था, तो अब उस neet एग्जामिनेशन की फाइनल डेट आ चुकी है। काफी वक्त है neet एग्जामिनेशन से पहले, तो ये बड़ा ही यूनिक मौका है आप लोगों के लिए। मेरे ख्याल से अगर आप, अ, neet की हिस्ट्री या ऑल india aipmt की हिस्ट्री उठाकर देखें तो कभी भी इतना डिले आज तक नहीं हुआ है। ये पहला मौका है, पहली दफे है आप लोगों को तैयारी करने का मौका मिल रहा है, तो उस मौके का जरूर फायदा उठाइए। हम आपके लिए कुछ ना कुछ सेशंस और रखते रहेंगे। इसके अलावा प्लस सब्सक्रिप्शन पर भी आप जुड़ सकते हैं। हम काफी क्रैश कोर्सेज हम स्टार्ट करेंगे ताकि आपकी प्रिपरेशन और मजबूत हो सके। चलिए बच्चों, तो इसी क्रम में आगे बढ़ाते हैं आज के session को और देख लेते हैं। कल के session में हमने टेम्परेचर के बारे में बात करी थी कि टेम्परेचर का कैसा कैसा रोल है अर्थ में। कहीं पर फ्रीजिंग टेम्परेचर है, कहीं पर बहुत ज्यादा टेम्परेचर है, है ना, तो कहीं पर बहुत ठंडक है, कहीं पर बहुत ज्यादा लो टेम्परेचर है, यानी कि सब जीरो टेम्परेचर है, जीरो से भी नीचे है सब जीरो टेम्परेचर। तो एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर किन चीजों के ऊपर डिपेंड करता है, आज वो समझ लेते हैं। पहले atmospheric temperature depends upon latitude. Latitude का क्या मतलब होता है? लैटिट्यूड हमने कल के session में भी डिस्कस किया था कि अगर मान लीजिए ग्लोब है अर्थ, ये देख लीजिए, this is a earth which is a globe. अब इस ग्लोब में आप देखिए यहाँ पर सेंटर में एक लाइन होती, इमेजिनरी लाइन है, ये कोई लाइन वहां दिखती नहीं है, ये इमेजिनरी लाइन है। कैसे बनाई गई? दोनों एक्सिस को मेजर करके बनाई गई। ये देख लीजिए, ये नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है। तो इन दोनों पोल को अगर आप एक इमेजिनरी एक्सिस से जोड़ देते हैं तो आपको 90 डिग्री एंगल पर बनती हुई नजर आ रही है एक रेखा, यानी कि एक लाइन आपको 90 डिग्री एंगल पर बनती हुई दिखाई दे रही। वही है इक्वेटर। इक्वेटर को कहते हैं जीरो डिग्री लैटिट्यूड। लॉन्गिट्यूड क्या होते हैं? लॉन्गिट्यूड वो इमेजिनरी लाइन है जो एक पोल से दूसरे पोल को जोड़ते हैं। जैसे मैंने अभी जो बनाया है वो एक्सिस है, अर्थ के सेंटर में से निकलने वाला एक्सिस है। तो इक्वेटर इस हिसाब से, अब अर्थ अपनी एक्सिस पे ऐसे नहीं है, थोड़ा सा टिल्टेड है, 23 एंड हाफ डिग्री पर टिल्टेड है। कल के session में मैंने आपको दिखाया था टिल्ट की वजह से कैसे मौसम में फेरबदल होता है, यानी कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जब समर होता है तो सदर्न हेमिस्फीयर में विंटर होता है, और जब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में विंटर होता है तो सदर्न हेमिस्फीयर में समर होता है। जस्ट ऑपोजिट होती हैं ये चीजें। तो लैटिट्यूड का मतलब है जैसे जैसे आप इक्वेटर से नॉर्थ की तरफ या साउथ की तरफ बढ़ते जाते हैं आपका लैटिट्यूड बढ़ता जाता है, क्योंकि जीरो डिग्री को छोड़ करके आप फिर या तो नॉर्थ की तरफ जाएंगे या साउथ की तरफ जाएंगे तो लैटिट्यूड बढ़ता हुआ चला जाएगा। सिंपल सी बात है, क्योंकि लैटिट्यूडनल डिस्टेंस इक्वेटर से ही नापी जाती है। तो एक तो ये कि जब आप इक्वेटर को छोड़ करके ये ऊपर की तरफ जाते हैं, चाहे नॉर्थ की तरफ जाएं या चाहे साउथ की तरफ जाएं, आप देखेंगे कि एवरेज टेम्परेचर जो अर्थ का है वो ड्रॉप करता है, मैक्सिमम टेम्परेचर इक्वेटर पर होता है। इसके अलावा ये तो लैटिट्यूड की बात हो गई, आप समझ भी चुके हैं, पहले भी हमने इस पे डिस्कशन किया हुआ है, राइट। देन कम्स ऑल्टीट्यूड। ये मैं क्यों बता रहा हूं, क्योंकि ये एक एक पॉइंट बड़े इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है इनमें से। दूसरा है ऑल्टीट्यूड। ऑल्टीट्यूड का मतलब होता है height above the surface of the earth, चाहे वो इक्वेटर में ही क्यों ना हो। इक्वेटर में अगर कोई पर्वत होगा और काफी ऊंचा पर्वत है तो उस पहाड़ के ऊपर अगर आप जाएंगे तो वहां का टेम्परेचर इक्वेटर के जो नॉर्मल एरिया के टेम्परेचर यानी कि जो सी लेवल का टेम्परेचर, उससे टेम्परेचर कम होगा, यानी कि ऑल्टीट्यूड की बढ़ने से भी टेम्परेचर घटता है, ये भी मैंने आपको बताया था। इसके अलावा टोपोग्राफी। अब टोपोग्राफी का क्या मतलब? टोपोग्राफी का मतलब है कि वो क्षेत्र किस तरह का है, यानी कि मान लीजिए कोई वैली है, मैं कहता हूं सी लेवल से नीचे ही है, वैली है, वहां सनलाइट कम पहुंचती है, जाहिर सी बात है टेम्परेचर कम होगा। या ऐसा टोपोग्राफी है कि खूब सारा घने जंगलों से ढका हुआ है, टेम्परेचर कम होगा। डेजर्ट की अगर टोपोग्राफी की बात करें, जहां पर जो मरुस्थल है, मरुभूमि है, जहां पर बहुत स्कैंटी वेजिटेशन है, तो जाहिर सी बात है वहां टेम्परेचर काफी ज्यादा होगा। तो टोपोग्राफी यानी कि लैंड फॉर्म कैसा है, पहाड़ियां हैं छोटी छोटी, प्लेटू एरिया है, पथरीली जमीन है, ज्यादा पत्थर होंगे टेम्परेचर बढ़ेगा। अरावली हिल्स में जहां पर ज्यादा पथरीली जमीन है वहां टेम्परेचर बढ़ता है। और ऐसा लैंड फॉर्म है जहां पर वाटर काफी क्वांटिटी में पाया जाता है तो टेम्परेचर नॉर्मल रहेगा, क्योंकि हम देखेंगे सॉइल से भी वाटर इवेपोरेट करता है वाटर वेपर के फॉर्म से। सॉइल के अंदर भी वाटर रहता है तो वाटर वेपर के फॉर्म में रहता है, वहां से भी इवेपोरेशन वाटर का होता है। तो ये सारी चीजें। इसके अलावा वेजिटेशन भी इन्फ्लुएंस करता है टेम्परेचर को, वेजिटेशन कैसा है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। एंड देन ह्यूमिडिटी, एयर में कितनी ह्यूमिडिटी है, तो ये सारी की सारी चीजें टेम्परेचर को इफेक्ट करती हैं। नाउ अब बड़ी इंपॉर्टेंट बात, temperature drops over the earth surface with increasing altitude as well as latitude. चाहे हाइट बढ़े तो टेम्परेचर ड्रॉप करेगा या लैटिट्यूड नॉर्थ की तरफ जाएंगे तो बढ़ेगा। अब जो ऑल्टीट्यूड के हिसाब से टेम्परेचर घटता है या जो लैटिट्यूड के हिसाब से घटता है, इसको कहते हैं लैप्स रेट, यानी कि टेम्परेचर के घटने का रेट। लेकिन लैप्स रेट जो स्ट्रिक्ट टर्म में लिंक किया जाता है वो बच्चे ऑल्टीट्यूड के साथ है, यानी कि हाइट के बढ़ने से जो टेम्परेचर का ड्रॉप होता है वो लैप्स रेट कहलाता है। जरूरी नहीं कि पहाड़ ही हो, आप प्लेन लैंड पर भी हैं और आप सोचिए कि आप हेलीकॉप्टर या प्लेन से थोड़ा सा ऊपर उठ रहे हैं तो टेम्परेचर घटेगा। और वही रीजन है कि प्लेन लैंड पर भी अगर जो एयरक्राफ्ट है तीस हजार पैंतीस हजार फीट की ऊंचाई पर उड़ रहा है तो उसका बाहर का टेम्परेचर माइनस थर्टी माइनस फोर्टी बड़ा कॉमन है।
आई बात समझ में? आपने कभी फ्लाइट में अगर आप गए हो तो आपने ये देखा होगा कई बार अनाउंस करते हैं पायलट, कैप्टन जो होता है वो अनाउंस करता है कि बाहर का टेम्परेचर कितना है। तो बाहर का टेम्परेचर कई बार वो कहते हैं कि माइनस थर्टी डिग्री है, माइनस फोर्टी है, माइनस फोर्टी फाइव डिग्री तक मैंने सुना हुआ है। तो ये हो गया लैप्स रेट, ऊंचाई के साथ साथ टेम्परेचर। अब ये किस रेट में घटता है ये बहुत जरूरी है। तो साढ़े छह डिग्री सेल्सियस यानी कि six point four to six point five degree Celsius का टेम्परेचर ड्रॉप होता है after a height of every thousand metre. Thousand metre का मतलब आप समझ गए कि एक किलोमीटर की अगर हाइट पर आप ऊपर चले जाते हैं ऑल्टीट्यूड, है ना, या दस डिग्री लैटिट्यूड, दस डिग्री भी जाते हैं तो भी इतना ही ड्रॉप होगा, six point four degree to six point, यानी कि साढ़े छह डिग्री का ड्रॉप होता है। या तो दस डिग्री लैटिट्यूड में चले जाइए या एक किलोमीटर ऑल्टीट्यूड में चले जाइए, thousand metres. Getting the point? आगे बढ़ते हैं, ये देख लीजिए। अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर हमने किलोमीटर्स के हिसाब से दे रखा है, ये देख लीजिए टेन किलोमीटर तक, यानी कि टेन किलोमीटर तक टेम्परेचर ड्रॉप करेगा ट्रोपोस्फियर में, ट्रोपोपॉज में जाकर के फिर टेम्परेचर दोबारा बढ़ने लग जाता है। कहां तक, यानी कि जब पचास किलोमीटर की ऊंचाई पर आ गए तो टेम्परेचर जीरो डिग्री के करीब है। ये देख लीजिए यहाँ पर जीरो डिग्री दिया, यहाँ पर माइनस फोर्टी था, यानी कि दस किलोमीटर की ऊंचाई तक अगर आप जा रहे हैं तो माइनस फोर्टी बड़े आराम से टच कर जाएंगे। उसके बाद फिर ट्रोपोपॉज में थोड़ा सा कंटिन्यूएशन होता है, उसी में स्टैग्नेंट होता है और उसके बाद फिर बढ़ने लगता है। लेकिन बढ़ के कभी देख लीजिए यहाँ बीस या पच्चीस डिग्री तक नहीं आएगा, बढ़ने के बाद यहां तक आया, यानी कि जीरो डिग्री के आसपास आएगा, फिर घटने लग जाएगा नाइंटी किलोमीटर की हाइट तक। तो आप इन लेयर्स को देखिए, ट्रोपोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर, मेसोस्फीयर, देन बच्चों जब थर्मोस्फीयर में जाता है तो फिर यहां बढ़ता है, यहां देख लीजिए काफी ज्यादा टेम्परेचर बढ़ जाता है। अब वो कितने लेवल पे बढ़ रहा है, नहीं बढ़ रहा है, ये मौसम वैज्ञानिक जो होते हैं वो इस चीज की स्टडी ज्यादा डिटेल में करते हैं। आपको ये पता होना चाहिए कि लैप्स रेट का क्या रेंज है, किस रेंज में लैप्स रेट हो रहा है, राइट। ओके, नाउ देयरफॉर हम कह सकते हैं कि changing latitude from equator to pole following zones are form. Tropical बनेगा, सब ट्रॉपिकल बनेगा, टेम्परेट बनेगा, आर्कटिक बनेगा। चार जोन बनते हैं जब आप इक्वेटर से नॉर्थ की तरफ या साउथ की तरफ जाते हैं। इस ग्लोब के इस डायग्राम को हम कल भी देख चुके हैं और हमने ये देखा हुआ है कि ये यूनिफॉर्म नहीं है। अगर आप देखें यहाँ पर इक्वेटर जो दिखाया जा रहा है, इक्वेटर इज दिस वन, मैं इधर मार्क कर रहा हूं, ये, ये रहा इक्वेटर, पूरी की पूरी स्ट्रेट लाइन जा रही है। इसके अलावा आप यहाँ पर देखिए ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो बना हुआ है वो इस इलाके में है, this is tropic of Cancer, है ना। तो ये जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर आप देख रहे हैं ये भारत के सेंटर में से जा रहा है, ये रहा india.
आपको मेरे ख्याल से आप लोगों को इतनी ज्योग्राफी तो पता है, एटलस देख लेते हैं। अगर हम india के लेवल पर देखें तो ये देखते हैं कि जो सब ट्रॉपिकल एरियाज हैं, जो येलो में मार्क्ड हैं, वो देख लीजिए india में यहाँ आके घट गए हैं, कम हो गए हैं, क्योंकि वहां पर हिमालय माउंटेन रेंज है, ये जगह, ये हिमालयाज हैं यहाँ पर। तो जब हिमालयाज की बात आ गई तो आप देख लीजिए वहां पर ग्रीन दिखाया जा रहा है, यानी कि टेम्परेट जोन हो चुका है। और हिमालयाज, हिमालय की चोटी पर अगर आप जाएंगे तो आपको पोलर जोन भी मिल जाएगा, सारे के सारे जोन आपको मिल जाएंगे हाइट के हिसाब से। इसका मतलब एक चीज हमने यहां बता दी कि भाई लैटिट्यूड के हिसाब से भी चेंज हो रहा है और similar variation will happen with the height. Similar climate and vegetation zonation occur over mountain along with increasing altitude. अब मैंने एक चीज और बताई थी आप कि अगर इक्वेटर में कोई माउंटेन है तो उसके पास धीमे धीमे जोन चेंज होंगे, लेकिन कोई माउंटेन पोलर एरिया में तो पूरा का पूरा माउंटेन ही पोलर होगा। तो a high mountain in tropical area will have all four zone, क्योंकि ट्रॉपिकल एरिया पर माउंटेन है तो नीचे जो है माउंटेन के नीचे ट्रॉपिकल क्लाइमेट होगा, थोड़ा ऊपर चलेंगे धीरे धीरे तो सब ट्रॉपिकल आएगा, फिर टेम्परेट आएगा, देन अल्पाइन और आर्कटिक अंटार्कटिक का इक्विवेलेंट चोटी पर आएगा, लेकिन डिपेंड करता है पहाड़ की ऊंचाई उतनी है, क्योंकि लैप्स रेट के हिसाब से ही होना चाहिए। अब लैप्स रेट के हिसाब से हमने एक बड़ा सिंपल सा कैलकुलेशन देख लेते हैं, मैं जरा पीछे जाकर के आइए आपको दिखाता हूँ। माउंट एवरेस्ट की हाइट आप सबको पता है 8848 मीटर, यानी कि करीब साढ़े आठ किलोमीटर की हाइट है माउंट एवरेस्ट की। अब आप यहां पर देख लीजिए 10 किलोमीटर के रेंज पे माइनस फोर्टी डिग्री का टेम्परेचर दिखाई दे रहा है और ये 10 वाला है और साढ़े आठ भी उसके नजदीक ही है, मेरे ख्याल से माइनस थर्टी फाइव का तो टेम्परेचर आता ही है वहां तक। तो यही रीजन है कि माउंट एवरेस्ट के ऊपर आपको बिल्कुल बर्फीली चोटियां मिलेंगी, क्योंकि minus thirty five it is equivalent to Arctic and Antarctic temperatures. समझ में आ गई बात? लेकिन अगर कोई माउंटेन सब ट्रॉपिकल में है तो उस माउंटेन के फुटहिल में तो सब ट्रॉपिकल होगा, है ना। तो थ्री जोनेशंस होंगे, सब ट्रॉपिकल होगा, टेम्परेट होगा, अल्पाइन होगा। सब ट्रॉपिकल, क्लियर है जी? This is sub tropical, then temperate, then alpine. और अगर कोई माउंटेन टेम्परेट में है तो टेम्परेट एंड अल्पाइन, कोई माउंटेन अल्पाइन है तो अल्पाइन। अब बात कर लेते हैं बच्चों कुछ उन रूल्स के बारे में जिनके ऊपर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है ग्लॉगर्स रूल। ग्लॉगर्स रूल क्या कहता है? इन वार्म ब्लडेड एनिमल, चाहे वो मैमल्स हो जाए चाहे बर्ड हो जाए, including human, pigmentation is lesser in colder area. जहां पर सर्दी वाले प्रदेश होते हैं वहां पर पिगमेंटेशन कम होता है। मेलानिन पिगमेंट की बात कर रहा हूं मैं, जाहिर सी बात है, राइट। लेकिन जो इक्वेटोरियल एरियाज होते हैं बच्चों, वहां पर पिगमेंटेशन ज्यादा देखने को मिलता है। यही रीजन है। अब अगर, अ, अफ्रीकन पॉपुलेशन को देखिए, उनमें उनके स्किन में काफी ज्यादा पिगमेंटेशन है, दे अपीयर डार्कर। और वहीं आप यूरोपियंस को देखिए, यूरोपियंस में लाइटर टोन दिखाई देता है स्किन का, पिगमेंटेशन की बात है। ये देख लीजिए, ये आर्कटिक बर्ड है, आर्कटिक टर्न, और ये रहा हमारा ब्राजीलियन मकाओ। फर्क है कि नहीं है?
तो yellow brown to red in arid climate and black in humid hot areas. और एक और बात, येलोइश टू ब्राउनिश कलरेशन होता है to red in arid climate, जो सूखे वाले स्थान होते हैं जैसे मंगोलियंस, येलोइश कॉम्प्लेक्शन होता है क्योंकि वहां पर गोबी डेजर्ट है। गेटिंग द पॉइंट? तो इस तरह से पिगमेंटेशन होता है। और इसमें ग्लॉगर्स रूल यही कहता है कि जो इक्वेटोरियल एरियाज में रहते हैं वो लोग, यानी कि जो टेम्परेट जोन्स में रहते हैं, उनमें पिगमेंटेशन ज्यादा होता है। वार्म ब्लडेड एनिमल्स की बात हो, यानी कि birds and mammals. This is Gloger's rule, pigmentation ज्यादा होता है। आगे बढ़ते हैं, ये देख लीजिए, ये लाइट्स एस्किमोज, ये एस्किमोज हैं, ट्राइबल्स हैं, ग्रीनलैंड के ट्राइबल एस्किमोज, ये लाइट टोन्ड होते हैं। और ये देख लीजिए, ये अफ्रीकन ट्राइबल्स हैं, द पिग्मीज, कम हाइट होती है, ज्यादा पिगमेंटेशन होता है बॉडी में, राइट। अब दूसरा rule, Bergmann's rule. Bergmann rule क्या कहता है? ये भी वार्म ब्लडेड एनिमल को लेकर के है, बर्ड्स एंड मैमल्स को है कि भाई कोल्डर एरियाज के जो एनिमल्स होते हैं, बर्जमन रूल कहता है उनका साइज थोड़ा सा बड़ा होता है, लंबा होता है। ये देख लीजिए, ये लोमड़ी और ये नॉर्मल फॉक्स है, वार्मर एरियाज का साइज छोटा है इसका। तो बर्जमन रूल के हिसाब से वार्म ब्लडेड एनिमल जो हैं, कोल्डर एरिया में रहने वाले वार्म ब्लडेड एनिमल थोड़े साइज में बड़े होते हैं। इसका एक और लॉजिक है, कल के session में मैंने वो लॉजिक आपको बताया था कि body surface to body volume का रेशियो, यानी कि अगर वॉल्यूम ज्यादा बढ़ गया तो सरफेस और वॉल्यूम का रेशियो थोड़ा ड्रॉप करेगा, और छोटा जानवर है तो सरफेस ज्यादा है वॉल्यूम कम है, तो वो रेशियो फर्क पड़ता है। तो बड़े साइज के एनिमल्स हो जाते हैं तो वॉल्यूम भी बढ़ गया compare to the total surface area of the body, तो वो हीट रिटेन कर पाते हैं। अगर बहुत छोटे जीव होंगे तो हीट रिटेन नहीं कर पाएंगे। इसका एक और सिंपल सा आपको रीजन बता देते हैं। आपके घर में बारिश के मौसम में कभी आपकी मदर पकौड़े तल के लाती हैं तो आपने देखा होगा जो बड़े वाले पकौड़े होते हैं ज्यादा देर तक गर्म रहते हैं, जो छोटे वाले होते हैं वो जल्दी ठंडे हो जाते हैं, क्योंकि उनका surface area compare to their inner volume is less. इससे ज्यादा प्रैक्टिकल एग्जाम्पल मैं नहीं दे सकता। ये आपने देखा है, सबको पता है इस चीज के बारे में। तो बर्जमन रूल में कुछ अनोखा नहीं है, लेकिन उन्होंने ऑब्जर्व किया तो उन्होंने ये रूल बनाया। जिन्होंने ऑब्जर्व किया भाई वही रूल बना सकते हैं, जिन्होंने ऑब्जर्व नहीं किया वो तो रूल देंगे नहीं। तो that is the logic behind this rule. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब तीसरा रूल है एलेंस रूल, याद रखिएगा Allen's rule. Allen's rule is also very important. ये एक्सट्रीमिटीज की बात करता है, पैर हो गए, पूंछ हो गई, कान हो गए। जो एनिमल वार्मर क्लाइमेटिक कंडीशन में होते हैं उनके कान बड़े होते हैं, देख लीजिए, पैर भी बड़े होंगे कंपेयर टू द बॉडी। और जो कोल्डर एरियाज में होते हैं उनके देख लीजिए कान छोटे हैं।
पैर भी थोड़े छोटे हैं। इसके पीछे एक और लॉजिक है बच्चों, जब फर से बॉडी कवर्ड होगी तो अगर कान बड़े भी होंगे छोटे ही दिखेंगे, लेकिन अगर वाकई में देखा जाए तो ये जो स्नाउट हो गया, आगे का फ्रंट पार्ट हो गया, ये वाकई में छोटा होता है। एक्सट्रीमिटीज ऑफ मैमल्स यानी कि ear, snout, tail, leg of colder areas are shorter than that of warmer region, तो वो छोटे होते हैं। ये तीसरा रूल है। अब आगे बढ़ते हैं, चौथा रूल देखते हैं, रेंसेस रूल। तो रेंसेस रूल क्या कहता है कि जो बर्ड कोल्डर एरियाज में रहती हैं उनकी विंग्स नैरो होती हैं। देख लीजिए विंग्स नैरो हैं, और ये वार्मर एरिया में रहने वाला ईगल है, इसकी विंग देख लीजिए चौड़ाई काफी ज्यादा है, देख लीजिए ब्रॉड है, और इसकी विंग देख लीजिए कितनी नैरो है लास्ट में, right. So bird having narrow wing in colder areas as compare to those of warmer. ये चौथा रूल है। आगे बढ़ते हैं, एक और रूल, पांचवा रूल, जॉर्डन्स रूल। इस, इन रूल्स के बाहर कुछ नहीं आएगा, तो आप निश्चिंत रहिए कि कोई रूल आपका छूटेगा नहीं। ये क्या कहता है, फिशेस को लेकर के ये रूल है। Fishes of colder water tend to have more vertebra. Cold, ठंडे पानी में रहने वाली मछलियों का जो वर्टिब्रल कॉलम है वो ज्यादा लंबा होता है, उसमें कुछ बोन्स एक्स्ट्रा हो जाते हैं। ये वर्टिब्रल कॉलम और इसका वर्टिब्रल कॉलम एक ही प्रजाति की फिशेस हैं, लेकिन फर्क है। समझ में आ गई बात? तो यानी कि वर्टिब्रल कॉलम भी ज्यादा हो जाता है ठंडे पानी में। जाहिर सी बात है, वही कुछ ना कुछ लॉजिक है कि भाई वॉल्यूम ज्यादा होना चाहिए बॉडी का, टेम्परेचर तभी मेंटेन कर पाएंगे, इस वजह से वो बढ़ जाते हैं। लेकिन ओस्टर के केस में हमने देखा था कि किस तरह से टेम्परेचर बढ़ने से उसका साइज बढ़ता है, तो ये अलग-अलग जगहों पर एप्लीकेबल होते हैं। इन जनरल अगर टेम्परेचर के इंक्रीज से किसी बॉडी, किसी ऑर्गेनिज्म की बॉडी का स्ट्रक्चर बड़ा हुआ, तो उसमें आप एग्जाम्पल देंगे ओस्टर का, राइट, ऑस्ट्रिया वर्जीनियाना, जिसके बारे में कल हमने पढ़ा था। दस डिग्री में वन पॉइंट फाइव और बीस डिग्री में दस, है ना, जो ग्रोथ हो गई, तो उस चीज को समझना बहुत जरूरी है। लेकिन जॉर्डन्स रूल कहता है कि बड़ा वर्टिब्रल कॉलम होता है मछलियों में कोल्डर वाटर। तो ये दोनों चीजें अलग-अलग हैं, एक है इनवर्टिब्रेट, एक है वर्टिब्रेट, तो दोनों में फर्क है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, अब बात करते हैं वाटर के बारे में। तो terrestrial plant and water availability. Terrestrial plant जो पानी से बाहर वाले प्लांट है उनमें वाटर की अवेलेबिलिटी किस हिसाब से होती है और ज्यादा है या कम है उसके हिसाब से उनका हम क्लासिफिकेशन भी कर सकते हैं। तो बच्चों देखिए, on the basis of moisture availability in the habitat terrestrial plant are of the three type. ये मेजर तीन टाइप के हैं, हाइग्रोफाइटस, मीजोफाइटस, जीरोफाइटस। बड़ा ध्यान से पहले वाले को एक बार फिर से गौर करिएगा, this is not hydrophytes. Hydrophytes तो एक्वाटिक प्लांट हो गए, हम बात कर रहे हैं टेरेस्ट्रियल प्लांट की, यानी कि लैंड पे ग्रो करने वाले प्लांट। तो ये क्या है, hygrophytes. This is not hydro, this is hygrophytes. यानी कि होता तो जमीन पर ही है, लेकिन इसको पानी की क्वांटिटी थोड़ी ज्यादा चाहिए, यानी कि नमी वाली जगहों पर होता है, गीली जमीन पर ज्यादा अच्छे से ग्रो करेगा। ये थोड़ा सा डिफरेंस है। तो हाइग्रोफाइटस क्या है देख लेते हैं, आगे बढ़ते हैं।
बच्चों hygrophytes are plant of wet areas with soft stem of moderate height. इनकी हाइट बहुत ज्यादा नहीं होती, वेट एरियाज में होते हैं, मिट्टी गीली होनी चाहिए, लार्ज थिन लीफ होती हैं विथ हाइडाथोड्स। हाइडाथोड्स होंगे क्योंकि पानी का ज्यादा एब्जॉर्प्शन हो जाएगा तो रिलीज करना पड़ेगा, तो गटेशन के थ्रू ये वाटर को रिलीज कर देते हैं। तो दे आर हाइग्रोस्कोपिक प्लांट। जैसे कि आप एग्जांपल देख लीजिए रेननकुलस, ये फ्लावरिंग प्लांट है, फ्लावर इसके जो है काफी ब्यूटीफुल फ्लावर होते हैं, इस तरह का हर्बेशियस प्लांट होता है Ranunculus. This is Apluda, this is Apluda, ये एक ग्रासी प्लांट है, आपको घास जैसा लगेगा, तिनके जैसी घास ग्रो कर रही है। मैंने एक छोटा सा पोर्शन इसकी फ्लावरिंग ट्विग का लगाया हुआ है, इन्फ्लोरेसेंस का पार्ट। तो ये ऐसी जगहों पर जहां पर थोड़ी सी दलदली टाइप की जमीन होगी, थोड़ा पानी होगा, उन इलाकों में देखने को मिलता है हाइग्रोफाइटस, यानी कि समवट मार्शी लैंड। अगर आप किसी तालाब के पास जाएं तो तालाब के अंदर तो भाई गहराई है, पानी है, तालाब के किनारे जैसे जैसे आप थोड़ा सा लैंड से तालाब की तरफ बढ़ते हैं तो वहां थोड़ा सा गीली मिट्टी रहेगी, भीगा भीगा पार्ट रहता है, वहां पर ये ग्रो करते हैं, पानी के अंदर नहीं ग्रो करेंगे। पानी अगर भर जाएगा और बहुत टाइम तक पानी भरा रहेगा तो इनको फिर नुकसान हो जाता है, यानी कि फिर ये सूखने लग जाते हैं, right. Then we have Rumex, ये रूमेक्स बड़ा कॉमन है, बहुत कॉमनली खेतों में जरूर दिखाई देता है। जिन बच्चों ने रूरल india में खेत वगैरह देखे हों उन्होंने ये जरूर देखा होगा रूमेक्स। जहां पर भी जब सिंचाई होती है खेतों में तो ये ग्रो कर जाता है खेतों के किनारे, और ये फोटो भी किसी खेत की ही है, किसी किसान के खेत में ग्रो कर रहा है और किसान इसको निकाल कर फेंक देते हैं। तो ये हैं हमारे हाइग्रोफाइटस। अब बात करते हैं मीजोफाइटस की। मीजोफाइटस का मतलब है कि ऊपर लैंड दलदली नहीं चाहिए, गीली नहीं चाहिए, इनकी जड़ें नीचे तक जाती हैं। Mesophytes plant of moderate moisture containing habitat and show luxuriant growth. आपके आसपास जितने प्लांट दिखते हैं ज्यादातर, जिसमें टॉलेस्ट एंजियोस्पर्म यूकेलिप्टस ले लीजिए, है ना, चाहे आप मैंगो ले लीजिए तो मैंगो भी मीजोफाइटस है, राइट। इसके अलावा बहुत सारे हैं, महुआ का प्लांट ले लीजिए, मधुका इंडिका, इसके अलावा इमली का प्लांट ले लीजिए, टैमारिंडस इंडिका, मैंजीफेरा इंडिका आपको पता ही है, राइट। सिजीगियम क्यूमिनी, जामुन का पेड़ ले लीजिए, यूकेलिप्टस, यूकेलिप्टस तो वाकई में एक जीनस ही है। ओके, इनमें spines and thorns are absent. In plant में जो मीजोफाइटस वाले होते हैं उनमें स्पाइन, कांटे नुमा आउटग्रोथ या थॉर्न जिनको कांटे ही कहते हैं, ये नहीं होते। Most crop plant, vegetable, fruit plant are mesophytes. ज्यादातर प्लांट जो दिखते हैं एंजियोस्पर्म में वो mesophytes. Now xerophytes. Xerophytes are plant of dry habitat which are faced with the problem of more water loss through transpiration. तो एकासिया आ जाता है, टैमरिक्स आ जाता है, कैजुअरिना आ जाते हैं, ये सारे के सारे जीरोफाइटस हैं। लेकिन बच्चों ध्यान दीजिएगा, जो मैनग्रोव्स होते हैं उनका भी एडेप्टेशन जीरोफाइटिक ही होता है, क्योंकि होते तो हैं वो समंदर के पानी के आसपास, लेकिन उस पानी में नमक इतना ज्यादा होने की वजह से they are also termed as xerophytes.
यानी कि वो होते हैं मार्शी एरियाज में, दलदली क्षेत्रों में, इसीलिए उनको मैनग्रोव कहते हैं। लेकिन उनका एडेप्टेशन क्या है? जीरोफाइटिक एडेप्टेशन। जीरोफाइटिस नहीं बोलेंगे क्योंकि जीरोफाइटिस के लिए है कि ड्राई हैबिटेट में होते हो, वो ड्राई हैबिटेट में नहीं है, वेट हैबिटेट में है, लेकिन एडेप्टेशन उनका जीरोफाइटिक है क्योंकि वाटर स्ट्रेस है। Same goes for trees that are growing in ice areas, जहां बर्फीले इलाके हैं, जहां पर बर्फ गिरती है, आइस फॉल होता है, वहां पर भी स्नोफॉल जिसको कहते हैं, एक ही बात है, जो स्नोफॉल जहां पर होता है वो भी, उनका भी एडेप्टेशन जीरोफाइटिक एडेप्टेशन, लेकिन वो होते कैसे हैं? वो एल्पाइन वेजिटेशन कहा जाता है। तो ये चीजें ध्यान में आपको रखनी है। जीरोफाइटस को हम बोलते हैं ड्राई हैबिटेट, जो मेनली जहां ऐसे इलाके में जहां वाटर की स्केर्सिटी है तो वो जेरोफाइटस हो गया। और जनरली हम डेजर्ट प्लांट को या सेमी एरिड रीजन में ग्रो करने वाले प्लांट जैसे एकासिया हो गया, कैजुआरिना हो गया, कैजुआरिना इक्विजिटिफोलिया, ये देख लीजिए सेकेंड वाली पिक्चर कैजुआरिना की है जो आप देख रहे हैं, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं कि वाटर बॉडीज में अगर लाइट फॉल होगी तो लाइट किस तरह से होगी। Light zone in aquatic habitat. Aquatic habitat में बच्चों लाइट को लेकर के चैलेंज है। आपने कभी अगर किसी पूल में या रिजर्वर में कभी नीचे गोता लगा के आप गए हो स्विमिंग गॉगल पहन के, तो आपने देखा होगा कि लाइट कम होती है नीचे की, ऊपर की तरफ लाइट ज्यादा होती है। तो now same amount of light does not reach to the different depth of a water body. अब वाटर बॉडी में गहराई के ऊपर, कितनी गहरी लेक है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि कितनी अमाउंट ऑफ लाइट नीचे पहुंचेगी। अगर शैलो लेक है तो सारा सारा पूरी लाइट पहुंचेगी, और अगर शैलो नहीं है, गहरी है, डीप है, तो लाइट की पहुंचने में दिक्कत होती है। तो अब क्या होता है कि लाइट जोनेशन देख लेते हैं डीप लेक एंड ओशन में, अलग अलग डेप्थ में लाइट का पहुंचने का होता है। तो बच्चों दो जोन होते हैं मेनली, एक होता है लिटोरल जोन, एक होता है लिम्नेटिक जोन। लिटोरल जोन जो किनारे का एरिया होता है, ये जो हमारा इलाका है यहां तक आप समझ सकते हैं, जहां तक आप किनारे का जो पोर्शन है उसको हम लिटोरल जोन। लिटर का मतलब होता है कि जमीन पे कुछ पड़ा हुआ है, वो लिटर है। तो लिटोरल जोन यानी कि जहां तक सतह बड़े कॉमनली आपको समझ, सतह तो नीचे भी है, गहराई में भी है, लेकिन वाटर ज्यादा है कंपेयर टू द लैंड, तो इसको बोलते हैं लिम्नेटिक जोन। यानी कि जो ओपन जोन है, ये देख लीजिए, ये जो ओपन जोन है इसको हम लिम्नेटिक जोन, पूरा का पूरा ओपन जोन लिम्नेटिक जोन में आता है। यानी कि ये पूरा का पूरा जो ओपन जोन है, ये देख लीजिए, ये है हमारा लिम्नेटिक जोन। अब लिम्नेटिक जोन में भी कई डिफरेंशिएशन, और साइड वाला जो है ये लिटोरल जोन है, ये देख लीजिए ऊपर का जो क्लासिफिकेशन दिया हुआ है लिटोरल जोन है, किनारे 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 लेक से।
है ना, थोड़ी दूर तक। अब इसमें भी कोई, अब आप ये नहीं कह सकते कि सर फिर कहाँ तक है लिटोरल जोन, ये नहीं कि मतलब 10 फीट तक लिटोरल होगा, डिपेंड करता है स्लैंटिंग के हिसाब से, यानी कि छोटे मोटे जो पौधे ग्रो कर रहे हैं तो उसको लिटोरल जोन बोल देते हैं हम। मान लीजिए कोई लेक है, वो बहुत धीमे धीमे हल्की ढलान जा रही है, प्लांट बड़ा धीमे धीमे हो रहा है, तो लिटोरल जोन थोड़ा दूर तक होगा, और जो एकदम से ज्यादा गहरी है कि एक कदम रखते ही डूब गए, तो वो फिर उसमें लिटोरल जोन थोड़ा कम होता है, राइट, यू अंडरस्टूड। आगे बढ़ते हैं, अब लिटोरल जोन को देख लेते हैं। ये गहरी लेक जो आपको दिखाई दे रही है, गहरा पानी, यहाँ पर गहराई है, लेकिन ये किनारे क्या है, ये गहराई नहीं है, शैलो है जमीन, यानी कि लाइट नीचे तक पहुँच रही है। लिटोरल जोन के एक और डेफिनेशन, लाइट नीचे तक पहुँच रही है। तो now it is shallow coastal region, light is able to pass through shallow water and reach the bottom, यानी कि जहाँ तक पेड़ पौधे ग्रो कर सकते हैं, जहाँ बॉटम तक पूरी की पूरी लाइट जा रही है। ये देख लीजिए यहाँ पर, तो जहाँ तक पूरी लाइट जा रही है उसको हम लिटोरल जोन बोलेंगे। Now therefore producers occur throughout from surface to bottom, यानी कि साइड से लेके नीचे तक जहाँ तक लाइट जा रही है लिटोरल जोन में प्रोड्यूसर्स होते हैं। अब ये प्रोड्यूसर क्या है? ग्रीन प्लांट्स, जाहिर सी बात है, जो प्रोडक्शन का काम करेंगे। लेकिन अब आप बोलेंगे कि कुछ प्रोड्यूसर तो फ्लोटिंग होते हैं, तो बच्चों वो जो फ्री फ्लोटिंग जिनको हम बोलते हैं फाइटोप्लैंक्टन्स, तो वो तो हमारे लिम्नेटिक जोन में भी हो सकते हैं, right, but they will not go to the depths. तो ये थोड़े थोड़े डिफरेंसेस हैं, ये भी समझना। अब बात करते हैं limnetic zone. It is open water zone where water is very deep, amount of oxygen and light decreases with depth. जैसे जैसे गहराई में जाते जाएँगे लाइट भी कम हो जाएगी, ऑक्सीजन भी कम हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पर पेड़ पौधे भी नहीं। ऊपर की तरफ फिर भी क्या है, फाइटोप्लैंक्टन्स हैं। लिम्नेटिक जोन के तीन पार्ट होते हैं, फोटिक जोन जहाँ पर प्रॉपर लाइटिंग रहती है, आफोटिक जोन जो ट्विलाइट टाइप का एरिया रहता है, और बेंथिक जोन जो बिल्कुल नीचे बॉटम। कई बार तो गहरे समंदर में बेंथिक जोन में अंधेरा ही रहता है, वहाँ तक लाइट पहुँचती ही नहीं है। तो वहाँ पर जो डाइवर्स जाते हैं, जो डाइव करके गोताखोर जाते हैं, तो वो लाइट ले करके जाते हैं, अदरवाइज कुछ दिखेगा ही नहीं। ऑलराइट, अब फोटिक जोन, फोटिक जोन नाम से ही समझ में आ रहा है कि फोटो से फोटिक जोन बनाया गया। तो it is the upper part of the limnetic zone to which light can penetrate. अब इसमें भी जो सबसे ऊपर का पार्ट है उसको यूफोटिक बोलते हैं, और जो उसके उससे नीचे है उसको डिसफोटिक बोलते हैं। ये यूफोटिक डिसफोटिक आज तक तो नहीं पूछा गया है, तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन फोटिक जोन जरूर याद रखिएगा कि भाई फोटिक जोन है, आफोटिक है और बेंथिक है, तीन जोन तो आपको पता ही होने चाहिए। फोटिक जोन में क्या है कि ब्लू लाइट के बारे में समझ लें। Blue light made of short wave radiation can reach the deepest, सबसे गहराई तक ब्लू लाइट जाती है। Red light has poor penetrability, और फोटोसिंथेसिस के लिए रेड लाइट का होना तो आवश्यक ही है, ये तो आपको पता ही है कि वेवलेंथ ऑफ लाइट में अगर हम देखते हैं तो फोटोसिस्टम 2 और फोटोसिस्टम 1 वो रेड जोन में ज्यादा इफेक्टिवली वर्क करते हैं, तो रेड लाइट की पुअर पेनिट्रेबिलिटी। अब इसी वजह से जो गहराई में पेड़ पाए जाते हैं वो थोड़ा सा रेडिश टाइप के होते हैं।
अब लाइट पहुंचेगी नहीं तो वो रेडिश क्यों है? रेडिश इसलिए है कि जो मिनिमम से मिनिमम रेड लाइट पहुंचे उसको वो एब्जॉर्ब कर लें, क्योंकि फिजिक्स के लॉ के हिसाब से जो जिस कलर का होता है वैसा ही दिखेगा। आई बात समझ में? तो इस वजह से रोडोफाइसी के मेंबर नीचे रहते हैं, यानी कि जो भी रेड लाइट उनको मिलती है वो उसको एब्जॉर्ब कर सकते हैं। समझ में आ गई बात? So blue light being of the shortest wavelength, blue light सबसे ज्यादा गहराई तक जाती है। Red light has poor penetrability. Now in sea green algae remain near the surface, brown algae intermediate होते हैं और red algae flourish the deepest in the photic zone. समझ में आ गई बात? तो ये यानी कि पिगमेंटेशन की वजह से पिगमेंट एब्जॉर्ब करता है, उन वेवलेंथ को एब्जॉर्ब करता है। यहां पर एक फिजिक्स का रूल और है कि मान लीजिए कोई चीज रेड क्यों दिखाई देता है, क्योंकि वो रेड को रिफ्लेक्ट करता है, है ना। कोई चीज ग्रीन क्यों दिखाई देता है, क्योंकि वो ग्रीन को रिफ्लेक्ट करता है। लेकिन प्लांट में रिफ्लेक्शन वाला फीचर नहीं है, प्लांट में एब्जॉर्प्शन वाला फीचर। तो जो ग्रीन एल्गे होते हैं वो सारी वेवलेंथ में बढ़िया से काम कर लेते हैं, यानी कि ग्रीन पिगमेंट का एब्जॉर्प्शन जो कैपेसिटी होती है वो रेड और ब्लू दोनों के लिए है। ब्राउन वाला थोड़ा सा कम है और रेड वाला सबसे कम। अब एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात बच्चों, रोडोफाइसी के मेंबर सबसे ज्यादा गहराई में पाए जाते हैं, लेकिन जो वर्ल्ड एवरेज है कि सबसे ज्यादा डेप्थ में पाए जाने वाले एल्गे या प्लांट कौन से हैं, तो वो फियोफाइसी हैं, राइट। यानी कि जो बात हो गई इन जनरल, तो जनरल तो रोडोफाइसी होने चाहिए, होते भी हैं, लेकिन अगर बात हो गई रिकॉर्ड ग्रोथ की, रिकॉर्ड डेप्थ की, तो फेओफाइसी है रिकॉर्ड डेप्थ में सबसे अंदर, लेकिन कम है, ज्यादातर तो रोडोफाइसी है। ऑल राइट, आगे बढ़ते हैं। एफोटिक जोन की बात करते हैं, इसको प्रोफंडल जोन भी बोला जाता है। It is a zone of deep water below the photic zone and above the bottom to which light does not penetrate. यानी कि बॉटम से ऊपर, ऊपर से नीचे, है ना। यहां पर परपेचुअल डार्कनेस होता है, यानी कि कुछ अंधेरा कुछ ट्विलाइट टाइप का। Producer do not occur in this part, instead only consumers are found. यहां पर सिर्फ कंज्यूमर पाए जाते हैं, जितना अंदर जाएंगे प्रोड्यूसर खत्म हो जाएंगे। इस पिक्चर में देखिए बच्चों लिटोरल जोन, ये देख लीजिए प्लांट जहां तक ग्रो कर रहे हैं, ये लिटोरल जोन हो गया। फिर इसके बाद सारा का सारा लिम्नेटिक जोन हो गया। लिम्नेटिक जोन में फोटिक जोन, फोटिक में यूफोटिक, डिसफोटिक, ये दोनों मिला के फोटिक है। इसके नीचे प्रोफंडल जोन आ गया और फिर लास्ट में आ जाएगा बेंथिक। ठीक है, बेंथिक का मतलब है बिल्कुल नीचे बॉटम में, it is the bottom zone. In deep lake and seas the bottom is also in perpetual darkness, but in shallow water light does penetrate. अब बेंथिक में भी अलग अलग, बहुत ज्यादा गहराई में बेंथिक पूरा अंधेरा है, कम गहराई में थोड़ा उजाला है, इतना है डिफरेंस। अब मिट्टी की बात कर लेते हैं, सॉइल। सॉइल क्या है? It is the upper weathered humus containing part of earth surface which sustain terrestrial plant life. मिट्टी में ही टेरेस्ट्रियल प्लांट की लाइफ को सस्टेनेंस है, बाकी जो टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिजम्स हैं उन सबका सस्टेनेंस सॉइल में ही होता है। सॉइल में भी देख लीजिए अलग अलग लेयर्स हैं, राइट। इस पिक्चर में आपको थोड़ा सा लेयर क्लियरली दिखाई दे गई होंगी। बच्चों ध्यान से देखिए इस चीज को। अब सॉइल का फॉर्मेशन कैसे होता है? वेदरिंग प्रोसेस होता है, कल भी डिस्कस कर लिया कि वेदरिंग प्रोसेस से जो रॉक्स हैं वो फाइन पाउडर, पाउडरी फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं due to atmospheric changes, mechanical forces, mechanical weathering करता है, chemical changes, chemical weathering, biological breakdown, biological weathering. देख लीजिए कैसे क्रैक्स बन रहे हैं इनमें, रॉक्स में, पेड़ों की जड़ों ने, ये बायोलॉजिकल वेदरिंग हो गई क्योंकि बायोलॉजिकल चीजें आप देख रहे हैं, चाहे चूहा हो उसने होल कर लिया हो। क्लियर है बच्चों? प्लांट की जड़ें जो होती हैं वो भी पत्थरों को हिला देती हैं कई बार, तो जड़ें बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं। तो आप भी अपनी जड़ों को मजबूत करिए, डेप्थ ऑफ नॉलेज बढ़ाइए। देखिए पत्थर कैसे क्रैक हो जाएगा। पत्थर से आप समझ ही चुके हैं कि हमें क्या क्रैक करना है, हमें पत्थर नहीं तोड़ने, राइट। आगे बढ़ते हैं। Soil formation. Weathered mineral matter is changed to soil by the process of pedogenesis. अब ये पीडोजेनेसिस क्या है, इसके ऊपर क्वेश्चन आ चुका है। Pedology is the science of soil और पीडोजेनेसिस यानी कि सॉइल का फॉर्मेशन, जेनेसिस का मतलब है फॉर्मेशन। तो pedology is the science of soil and pedogenesis formation of soil which involve humification. Humification भी होता है इसमें, ह्यूमिफिकेशन, ह्यूमस का फॉर्मेशन होगा, सॉइल का फॉर्मेशन। सॉइल की अपर लेयर में हम देखेंगे ह्यूमस रहेगा। ह्यूमस बहुत जरूरी है, ह्यूमस वाटर को कंट्रोल करता है, ह्यूमस माइक्रोब को की ग्रोथ कराता है, ह्यूमस डिकम्पोजिशन रिसाइकलिंग के प्रोसेस को करने में मदद करता है। बिना ह्यूमस के बड़ी समस्या है, वो बिना ह्यूमस के जो सॉइल होगी वो बिल्कुल बैरन लैंड होगी, वहां पर कुछ ग्रो नहीं करेगा। तो ह्यूमस का होना बहुत जरूरी है। अब सॉइल प्रोफाइल देख लेते हैं बच्चों, क्विक सक्सेशन में कर रहे हैं, ये चीजें हम बहुत डिटेल में कर चुके हैं, लेकिन चूंकि रिवीजन है थोड़ा सा फास्ट चल रहे हैं। तो appearance of different layer in a vertical section, soil का सेक्शन करिए, अलग अलग layer. Soil layer have distinctive structure and properties, हर एक लेयर की अलग प्रॉपर्टी है। Each horizon can be divided into sub horizon, तो उन होराइजन्स को आप देख लेते हैं। तो ए, ए जोन जो है, है ना, हाँ, soil contains maximum of three horizon होता है, तीन लेयर है, A B C, three horizon है, horizon A B C. Surface litter is known as O या जीरो होराइजन, जो सरफेस के ऊपर पतला सा लिटर वाला एरिया रहेगा जिसमें ह्यूमस वगैरह काफी रहेगा, उसको ओ होराइजन बोल देते हैं, ए से भी ऊपर, लेकिन है वो भी ए का ही पार्ट बोल सकते हैं, क्योंकि वो डिपेंड करता है कि सॉइल के ऊपर मिट्टी है, अब मिट्टी के ऊपर क्या पड़ा हुआ है, ह्यूमस काफी ज्यादा भी पड़ा रह सकता है, तो इस वजह से उसको ओ होराइजन बोल दिया। ज्यादा पत्तियां गिर गई, आप खुद ही सोचिए, मिट्टी है और पतझड़ के टाइम पे ज्यादा पत्तियों का ढेर लग गया, कभी तो पत्तियों का ढेर इतना, कभी इतना, तो वो सॉइल तो नहीं है, तो वो ओ होराइजन हो गया, यानी कि मिट्टी के ऊपर का पार्ट। मिट्टी के ऊपर काफी चीजें आ सकती हैं, जैसे आजकल तो हमने तो कमाल ही कर रखा है, हमने अपनी पॉलीथीन फेंक रखी है मिट्टी के ऊपर, है ना, प्लास्टिक की चीजें फेंक रखी हैं, अब रबड़ टायर डाल रखे हैं मिट्टी के ऊपर, बहुत सारी ह्यूमन एक्टिविटी में आप समझते हैं, टीन डाल रखी है किसी टीन, है ना, इस तरह की चीजें अगर हमने फेंक रखी है, वो मिट्टी तो नहीं है, मिट्टी के ऊपर का पार्ट है, तो ए होराइजन से ऊपर का है, सरफेस लिटर इसको बोलते हैं।
आगे बढ़ते हैं, ए होराइजन को जान लेते हैं। जहां पर लिटर कम होगा वहां ओजोन कम है, ओ, ओजोन नहीं, O horizon zone. Now A horizon is the upper most horizon of the soil which is called the top soil. ये है ना टॉप सॉइल। ह्यूमस को तो टॉप सॉइल नहीं बोलेंगे कि पत्तियां गिर गई हैं, चार इंच पत्तियों का फॉल हुआ है, है ना, तो उसको तो हम नहीं बोल सकते टॉप सॉइल, उसको हटाएंगे, पत्तियों को हटाएंगे तब टॉप सॉइल मिलेगी। This horizon contain mineral matter mixed with humus. यहां पर मिक्सचर है, ह्यूमस और मिनरल मैटर का मिक्सचर है। Root of most of the trees remain restricted to O, A horizon. जो पेड़ों की जड़ें होती हैं वो ज्यादातर ए होराइजन में ही रेस्ट्रिक्टेड रहती हैं। अब आप बोलेंगे कि ए होराइजन की हाइट कितनी, तो बच्चों ये डिपेंड करता है अलग-अलग सॉइल टाइप में, राइट। अब ए होराइजन में ये बरोइंग एनिमल्स भी होते हैं। आप लोगों को देख करके डर रहा है, काफी बच्चे हैं इस वक्त, तो चूहा डर गया है। तो horizon is rich in micro organism, है ना। ए होराइजन माइक्रो ऑर्गेनिज्म में भी रिच है। Even burrows of small animal occur in A horizon, जैसे कि चूहा, इनका जो है जो, अ, बरोज होते हैं, जो होल होते हैं, छेद बनाते हैं ये रहने के लिए अपना, तो वो जो स्थान बनता है वो भी ए होराइजन में ही पाया जाता है। बी होराइजन, अब आप देख लीजिए बच्चों, ए होराइजन थोड़ा सा है, बी होराइजन और ज्यादा है। यानी कि ए होराइजन अगर फीट में कहें, अगर दस फीट है ए होराइजन तो बी, बी होराइजन तीस फीट तक है। लेकिन अगेन मैं कहूंगा इसको फीट से मेजर नहीं कर सकते, कंपेरेटिवली आप रेशियो के हिसाब से मेजर कर सकते हैं कि दस परसेंट ए होराइजन है तो तीस परसेंट बी होराइजन है। Now it is also called sub soil. B horizon को सब सॉइल बोला जाता है। The sub soil receive various material reaching from the top soil. जो भी टॉप सॉइल से जाता है, लीचिंग के प्रोसेस से, पानी में घुल के जो भी चीज नीचे जा रही है वो नीचे जाता है। It is rich in plant nutrient including humus, but eluviation also causes formation of compact and hard sublayer. अलग-अलग जोनेशन हो जाता है, प्रेशर रहता है। अच्छा, एक और चीज इसमें क्या होता है कि जो प्लांट को न्यूट्रिएंट कई बार नहीं मिल पाते तो जो हल चलाया जाता है, तो हल चलाने में मेनली क्या होता है कि जो ए लेयर है उसका नीचे का पोर्शन ऊपर आता है, लेकिन और ज्यादा गहराई से अगर आप खुदाई करते हैं तो बी होराइजन का भी पार्ट आ सकता है। लेकिन बी होराइजन ज्यादातर केसेस में थोड़ा कॉम्पैक्ट रहता है। आपने देखा होगा कहीं पर कुआं की खुदाई हो रही है या नहर बन रही है, कैनाल की खुदाई हो रही, तो वहां पर क्लियरली बी होराइजन थोड़ी सख्त मिट्टी देखने को मिल जाती है आपको। या बोरिंग हो रही है, ड्रिलिंग होती है कई बार, तो भी कुछ टाइम के बाद, मतलब आठ दस फीट के बाद तो फिर कड़ी मिट्टी मिल जाती है, वो बी होराइजन हो गया, लेकिन उसमें मिनरल काफी है। अब आ गया जी सी होराइजन। अब सी होराइजन क्या है? इरेगुलर रॉक फ्रेगमेंट, यानी कि ये प्रॉपर मिट्टी नहीं है, इसमें वेदर्ड अन इनकम्प्लीट वेदर्ड रॉक है, अनवेदर्ड बोल सकते हैं। बायोलॉजिकल एक्टिविटी इसमें नहीं होती। आप खुद ही सोच लीजिए चालीस फीट के नीचे अगर जाएंगे तो बायोलॉजिकल एक्टिविटी तो नहीं मिलेगी। Horizon is saturated with moisture and represent the water table. आप देख लीजिए ज्यादातर हमारी कंट्री के हिस्सों में कुएं की डेप्थ जो है चल तीस चालीस फीट के नीचे तो पानी, मतलब उससे पहले तो पानी नहीं मिलता, कई बार उसके भी नीचे चला जाता है। तो अगर 40 फीट पर पानी है, इसका मतलब है कि आप सी होराइजन में पहुँच चुके हैं, जहाँ पर वाटर टेबल आपको मिल चुका है। Unbroken and unweathered parent bed rock lies below sea horizon. इसके नीचे पेरेंट बेड रॉक रहते हैं जो बिल्कुल भी वेदर्ड नहीं हुए, और सी होराइजन में भी बड़े-बड़े रॉक के चंक्स आपको देखने को मिल जाएँगे। देख लीजिए, पत्थर मिलेंगे, मिट्टी के साथ पत्थर मिलेंगे इस इलाके में। अब हम चलते हैं और देखते हैं कि पानी किस तरह से धरती की अलग-अलग लेयरों में परत दर परत अंदर जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक छोटी सी बूंद को देखिए, एक बूंद मिट्टी में जब गिरती है तो ऊपर तो पानी ही रहता है पहले, लेकिन वो परकोलेट करती है, यानी कि वो पानी अब अंदर की तरफ जाएगा, जाता जाएगा, जाता जाएगा, जाता जाएगा, जहाँ तक वो जा सकता है। तो एक ही बूंद तो नहीं है, इसके पीछे और भी बूंद आएँगी। मैंने आपको एक ही बूंद दिखाई, यहाँ पर पानी जा रहा है, जमीन के अंदर परकोलेट कर रहा है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं बच्चों सॉइल मॉइस्चर और सॉइल वाटर, मिट्टी में जो वाटर, क्योंकि प्लांट को तो वाटर चाहिए और मिट्टी से ही चाहिए, पानी की सप्लाई तो है नहीं प्लांट के लिए कि अलग से आ, जो है म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की सप्लाई है इस प्लांट के लिए। Soil moisture is derive from rain. Main source क्या है सॉइल मॉइस्चर का? रेन है। In crop field irrigation is another source, सिंचाई भी एक सोर्स है। खेतों में हमने सिंचाई कर दी तो सिंचाई के थ्रू भी है। A part of rain or irrigation water flows over the soil as run away water and a part percolate downwardly to water table. इसका मतलब क्या है, मैं एक्सप्लेन इसलिए भी कर देता हूँ क्योंकि कई बार आप कंफ्यूज होते हैं कि भाई क्या लिखा हुआ है, तो ये बहुत जरूरी है कि जो मैं आपको बताऊँ उसको एक्सप्लेन तो करूँ। देखिए बच्चों, जब बारिश होती है, इरिगेशन होता है, तो पानी का जो एक जनरल टेंडेंसी है वो फ्लो करने की है, और फ्लो किस डायरेक्शन में करता है? ग्रेविटी के हिसाब से फ्लो करता है, यानी कि अपर लेवल से लोअर लेवल। तो अगर ढलान है तो पानी बहता हुआ चला जाएगा, वो भी तो ग्रेविटी से ही मूव कर रहा है, लेकिन सारा पानी नहीं बह जाएगा, कुछ पानी जमीन के अंदर भी जाएगा, वो भी ग्रेविटी की वजह से जाएगा। लेकिन आप खुद ही सोचिए, इजी किसको रहेगा, इजीनेस क्या रहेगा? अगर पानी अंदर जा रहा है तो वो स्लो प्रोसेस होगा, क्योंकि लेयर पर लेयर के थ्रू जा रहा है और ऐसे बहता हुआ जा रहा है, ये जल्दी फ्लो करेगा। इसी वजह से जिन इलाकों में बारिश के पानी की डिपेंडेंसी है कि बारिश में अगर पानी नहीं होगा तो वाटर टेबल नहीं बढ़ेगा, वहाँ पर लोग वाटर को स्टोर करते हैं, बह के नदियों में नहीं जाने देते, स्टोर कर लिया जाता है, नालियों से बहते हुए नहीं चला, स्टोर करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि जमीन के ऊपर जब पानी स्टोर हो जाएगा तो वो धीमे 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 वाटर टेबल में जाएगा। ये सेम कहानी मैंने मालवा रीजन में देखी इंदौर में, कि इंदौर में जो रेनफॉल है उस वही है ग्राउंड वाटर का सोर्स, और वहाँ पर जो रिवर है नर्मदा नदी, उसमें भी जो पानी होता है वो बारिश के टाइम पर ही कलेक्ट होता है। तो बारिश के टाइम पर उस शहर के आसपास बड़े-बड़े तालाब हैं, उन तालाबों को भरा जाता है, कोशिश करी जाती है कि उनके पानी कहीं से अवरुद्ध ना हो, जो भी भरने के चैनल है उनको ओपन कर दिए जाते हैं, पानी भर जाता है। उसी से ग्राउंड वाटर टेबल भी वो हो जाता है और वो पानी सारा पूरे ईयर वो यूज कर सकते हैं। आई बात समझ में? तो फ्लोइंग वाटर निकल जाएगा, उसको अगर हम रोकेंगे तो जमीन के अंदर जा सकता है। ये देख लीजिए, this picture makes it clear कि कुछ रन अवे वाटर है, ये देख लीजिए जो बहता हुआ चला जा रहा है ये ऊपर से, तो ये रन अवे वाटर हो गया, इसको रन अवे वाटर कहें। और कुछ वाटर जो गैप है उनके थ्रू नीचे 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 जाता जाएगा जाता जाएगा, राइट। तो जो मिट्टी के बीच में पहुँच रहा है, मिट्टी के कणों के बीच में, उसको हाइग्रोस्कोपिक वाटर कहा जाएगा। ये है हाइग्रोस्कोप। तो हाइग्रोस्कोपिक प्लांट वो हो गया जिसमें हाइग्रोस्कोपिक वाटर ज्यादा है, हमने अभी पढ़ा था हाइग्रोस, हाइग्रोफाइटस, मीजोफाइटस, जीरोफाइटस। तो जिसमें हाइग्रोस्कोपिक वाटर ज्यादा है सॉइल पार्टिकल के बीच में, वो हाई-, हाइग्रोफाइटस हो गया। फिर एयर भी ट्रैप्ड रहती है और कैपिलरी वाटर, ये जो कैपिलरी वाटर होता है यही सबसे ज्यादा प्लांट के काम का है। तो वाटर के बारे में आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं। और नीचे जो है वाटर टेबल है, तो ग्रेविटेशनल वाटर जाते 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 वाटर टेबल तक पहुंचेगा। That is where it has to reach, क्योंकि ग्रेविटेशनल वाटर को वहीं तक पहुँचना है। वाटर टेबल को जाकर के फिल कर देगा, वाटर टेबल में वाटर है तो कोई दिक्कत नहीं, आप बोरिंग करके भी उस पानी को बाहर निकाल सकते हैं। नाउ, अब मिट्टी ने पानी को पकड़ रखा है, जकड़ रखा है, तो चार तरह से होता है वाटर का मिट्टी के साथ यानी कि सॉइल के साथ कॉम्बिनेशन। एक है हाइग्रोस्कोपिक वाटर, एक है वाटर वेपर क्योंकि कुछ वा-, वाष्पीकरण भी होगा, कुछ है कंबाइंड वाटर और कुछ है कैपिलरी वाटर। कंबाइंड वाटर यानी कि केमिकली कंबाइन हो गया मिट्टी के साथ, जो भी केमिकल्स हैं उसके साथ केमिकली, और कैपिलरी वाटर। तो बच्चों ध्यान दीजिएगा, जो लास्ट वाला कैपिलरी वाटर है प्लांट को यही मिलता है। आगे बढ़ते हैं और थोड़ा सा और देख लेते हैं। नाउ हाइग्रोस्कोपिक वाटर कौन सा है? It is the water absorbed और imbibed by the soil colloid. Soil में जो कोलॉइड पार्टिकल हैं उनके किनारे किनारे एड्सॉर्प्शन हो रहा है। एड्सॉर्प्शन मैंने आपको बताया हुआ है, इम्बाइबिशन, एड्सॉर्प्शन ड्राई सीड वगैरह में होता है। तो इसमें पानी अंदर नहीं जाता, केमिकली रिएक्ट नहीं करता, लेकिन ऊपर ऊपर रहता है और उससे वो पार्टिकल स्वेल हो जाते हैं। It is not available to the plant as the water is held very firmly by the soil particle. इस वाटर को सॉइल पार्टिकल छोड़ते ही नहीं है, इतना फर्मली पकड़ के रखते हैं। अब प्लांट के अंदर ऐसा मैकेनिज्म तो है नहीं खींच के ले आएगा, ऐसे ही ऐसा मैकेनिज्म तो है नहीं, क्योंकि वाटर का जो मूवमेंट है वो ऑलमोस्ट पैसिव ही होता है, हायर टू लोअर कॉन्सेंट्रेशन। तो ये जो हाइग्रोस्कोपिक वाटर है ये अवेलेबल नहीं है। देख लीजिए बच्चों, second is capillary water. Capillary water यानी कि सॉइल पार्टिकल के बीच में जो गैप में पानी है वो वाटर अवेलेबल वाटर टू प्लांट रूट, इसको प्लांट एब्जॉर्ब कर सकते हैं। This is available water, plant root can absorb this, इसको एब्जॉर्ब कर सकते हैं। और जो ग्रेविटेशनल वाटर है वो तो बिल्कुल नीचे चला जाएगा, ग्राउंड वाटर टेबल में चला जाएगा, ये प्लांट एब्जॉर्ब नहीं कर पाएँगे। आगे बढ़ते हैं, वाटर वेपर। अब देख लीजिए, अभी अभी सिंचाई हुई है इस फील्ड में, सुबह सुबह ये नजारा देखने को मिलता है। अगर आप खेतों की तरफ जाएँ और पिछले दिन रात को सिंचाई हुई हो तो इस तरह के वाष्प आपको दिखाई देगी, वाष्पीकरण बोलते हैं इसको, वेपर फॉर्मेशन। तो वाटर वेपर कहाँ होते हैं? They occur in the soil atmosphere to make the latter saturated, यानी कि सॉइल को सैचुरेट कर देते हैं, पूरा भाप फैल जाती है। बारिश के बाद भी कई बार आपको इस तरह के नजारे देखने को मिलते हैं। वैसे तो रेयर इंसिडेंट है सिटीज में, लेकिन रूरल एरियाज में बहुत अच्छे से बखूबी देखने को मिलता है। और जिन्होंने रूरल एरिया के को नहीं देखा है, दर्शन नहीं किया है, बच्चों मौका मिले तो जरूर जाइए, क्योंकि आप नेचर के जितना नजदीक होंगे बायोलॉजी की स्टडी उतनी ज्यादा अच्छी हो सकती है, लेकिन NEET के बाद। तो now though not available to the plant, a component of this water condenses during night so as to wet the areas dried by evaporation. हालाँकि ये वेपर फॉर्म में प्लांट के काम का नहीं है, लेकिन अगर इसमें से कुछ वाटर कॉन्डेंस हो जाता है, वाटर ड्रॉपलेट में बदल जाता है, फिर मिट्टी के अंदर जाता है और कैपिलरी वाटर का फॉर्म अख्तियार करेगा, कैपिलरी वाटर के फॉर्म में रहेगा, तो वो प्लांट के काम का है। कंबाइंड वाटर, अब कंबाइंड वाटर की बात कर लेते हैं, जो केमिकली कंबाइन अभी बताया था मैंने आपको। So the water occurs bound up in chemicals and is thus unavailable. ये वाटर भी अनअवेलेबल है क्योंकि ये केमिकली बाउंड हो जाता है। देख लीजिए केमिकली कंबाइंड वाटर, ये हाइग्रोस्कोपिक वाटर है यानी कि एड्सॉर्प्शन ऊपर ऊपर सरफेस में है, और ये केमिकली कंबाइंड वाटर भूल गया उसके साथ केमिकली कंबाइन कर गया। ये है फ्री ग्रेविटेशनल वाटर, तो रुकेगा ही नहीं मिट्टी में, तो नीचे ही जाएगा, परकोलेट करके ड्रॉप बाय ड्रॉप चला जाएगा। बचा कौन? कैपिलरी वाटर। कैपिलरी वाटर ही प्लांट के काम का है। तो जो कैपिलरी वाटर बचा रहता है उसी को प्लांट यूटिलाइज कर सकते हैं, किसी और वाटर को प्लांट कैन नेवर यूटिलाइज। समझ में आई बात? तो कंबाइंड वाटर भी हमारे काम का नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं कैपिलरी वाटर। तो ये जो कैपिलरी वाटर है, it is water present inside micropore. जो माइक्रोपोर्स होते हैं सॉइल पार्टिकल के बीच में, उनमें जो पानी भर जाता है वो capillary water. It is the water available to the plant root. Plant की रूट को यही वाटर अवेलेबल है। Content of capillary water depend upon soil texture. मिट्टी के टेक्सचर के ऊपर डिपेंड करता है बच्चों की कितना ज्यादा कैपिलरी वाटर होगा, राइट? क्योंकि कई बार इवेपोरेट कर जाता है, holding water holding capacity clay soil की सबसे ज्यादा होती है। डेजर्ट में जो, अ, सैंडी सॉइल होती है, जो सैंड है, बालू है, वो तो वाटर को रोक ही नहीं सकती, वाटर निकल जाएगा। तो सैंडी सॉइल में भी कम पाया जाता है पानी, क्लेई सॉइल में वाटर का। और जहां पर, अ, ह्यूमस वगैरह रहता है वहां पर भी कैपिलरी वाटर थोड़ा सा स्टे कर सकता है, क्योंकि ह्यूमस की वजह से इवेपोरेशन का रेट स्लो हो जाता है। ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि जहां पर ह्यूमस है, गार्डन सॉइल में आप देखिए काफी ह्यूमस है, वहां की मिट्टी गीली रहती है काफी वक्त तक, लेकिन गार्डन से बाहर ओपन एरिया में मिट्टी सूख जाती है जल्दी। I hope this is now absolutely clear to you about capillary water. अब बात कर लेते हैं टोटल पानी की। जो टोटल वाटर है उसको क्या कहते हैं? टोटल सॉइल वाटर, यानी कि ये जो सारा मिला के, ये देख लीजिए, मैं एक बार फिर जाता हूं पीछे, ये वाले, ये चारों के चारों वाटर मिला लीजिए, hygroscopic water, water vapour, combined water, capillary water, ये सारा का सारा पानी अगर आपने एक साथ एज्यूम कर लिया तो उसको कहते हैं hollard, that is the total soil water, hollard part है। अब उस होलार्ड में क्रेशार्ड एक टर्म है, chresard, C H R E S A R D, ध्यान रखिएगा chresard, this is water available to the plant. और एखार्ड कौन सा है? This is water not available to the plant. तो ये कौन कौन सा हो गया? हाइग्रोस्कोपिक एखार्ड है, कंबाइंड वाटर एखार्ड है, वाटर वेपर एखार्ड है। Total water of the soil hollard, water available to the plant chresard, water not available to the plant echard. और एखार्ड वाटर कौन सा होता है? हाइग्रोस्कोपिक वाटर हो गया, कंबाइंड वाटर हो गया, वाटर वेपर हो गया, right. Thank you for the hearts बच्चे, ड्रीमी, राइट। तो बच्चों समझ में आ गई वाटर की जो, अ, महत्वता है। हमने सॉइल के बारे में पढ़ लिया, हमने टेम्परेचर के बारे में पढ़ लिया, हमने वाटर के बारे में पढ़ लिया, तो इन चीजों का हमने लाइट के बारे में पढ़ लिया, ये चारों के चारों जो हमारे एबायोटिक फैक्टर हैं इनके बारे में पढ़ लिया। अब टाइम है बायोटिक फैक्टर्स के बारे में हम पढ़ेंगे और पॉपुलेशन Ecology को भी समझने की जरूरत है। तो पॉपुलेशन Ecology इस चैप्टर का बड़ा ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, पॉपुलेशन Ecology को भी हमें समझने की जरूरत है। तो पॉपुलेशन Ecology अब हम कल के session में समझेंगे। बच्चों हमारे जो सेशंस चलते हैं वो मंडे टू वेडनेसडे हाँ, क्लास इलेवेंथ के लिए चल रहे हैं। क्लास इलेवेंथ के लिए बच्चों जो नेक्स्ट ईयर के बच्चे हैं उनके लिए NEET live daily 2.0 स्टार्ट हो चुका है। And Sachin sir has already started with zoology portion, Mahendra sir is taking you through physics, Anup sir is taking through chemistry, and I will be taking you through botany portion from coming Monday. ठीक है बच्चों, कमिंग मंडे से बॉटनी 7 टू 8 पीएम का जो session है, क्योंकि हमारा 45 डेज Crash Course कल हो जाएगा कंप्लीट। इसके अलावा आप लोगों के जब तक neet exam नहीं हो जाते किसी ना किसी सीरीज के थ्रू हम आपकी प्रैक्टिस जरूर कराते रहेंगे। Sunday will be the day for motivation. Same pattern follow होगा Thursday to Saturday for class twelfth student, जिसमें NEET लाइव डेली 2.0 में सचिन सर जूलॉजी पोर्शन कराएंगे, महेंद्र सर फिजिक्स कराएंगे, अनूप सर केमिस्ट्री कराएंगे और मैं आपको बॉटनी कराऊंगा। राइट, 45 डेज Crash Course मेरा कल कंप्लीट हो जाएगा। बाकी जो, अ, चल रहा है जैसे अनूप सर और इंद्रजीत सर वो आपको कराते रहेंगे। Sunday will be the motivational session.
एंड बच्चों, जिन बच्चों ने अब तक Unacademy सब्सक्रिप्शन ज्वाइन नहीं किया है, आप लोग कर सकते हैं। neet exam की डेट आ चुकी है, आप थ्री मंथ का टाइम है, जुड़िए सब्सक्रिप्शन के साथ, पूरा का पूरा डिटेल में स्टडी करते हैं। और यूज करिएगा बच्चे कोड प्रदीप लाइव, ये हमारे लिए सोशल करेंसी के समान होता है। ओके बच्चों, नाउ जिन्होंने <clears throat> चैनल नहीं सब्सक्राइब किया वो चैनल सब्सक्राइब करें। Unacademy NEET, Unacademy JEE, Unacademy for nine ten school preparation, eleven twelve board preparation, together let us crack it. And channel को तुरंत के तुरंत सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें। और हैश NEET लाइव डेली के थ्रू आप मेरे सेशंस को जरूर शेयर करिए अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, ताकि इस रेवोल्यूशन के बारे में कंट्री के हर एक बच्चे को पता चल सके। And for joining with Unacademy subscription, you can use the code Pradeep Live. That's all for today, bachcho. See you again tomorrow. Take care. Bye-bye.